गुजरात में वलोदरा जिले के वागोडिया विधानसभा सीट से निर्दली विधायक धर्मेन सिंग बागेला ने गुरुवार को अपने पद से इस्तीफा दे दिया पिछले दो महिनों में ऐसा करने माले वा तीसरे विधायक बन गए हैं वाजल्द होने वाले लोगसभा चुनाओं से पहले अपने समर्थकों के साथ दोबारा से भारती अंता पार्टी में शामिल हो सकते हैं वाजल्द होने का कि उनके फैसले का मकसद देश में राम राज्य कायम करने के प्रयासों में प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी और केंदरी ग्रह मंतरी अमिश शाह का समर्थन करना है वागेला ने गुजराद विदान सभा दक्ष शंकर चौधरी को अपना इस्तीफा सौपने के बाद आज गांधी नगर में मीडिया कर्मियों से बात करते हुए कहा मैंने अपने विदान सभा शेत्य की जनता से चर्चा करने के बाद यह फैसला लिया है मैंने इस्तीफा दे दिया है क्योंकि मैं देश में राम राज्य स्थाफित करने के कोशिश में प्रधान मंतरी मोदी और अमिशा के हाथों को मजबूत और ससक्त करना चाहता हूँ उन्होंने जल्दी एक बार फिर से भाजपा में जाने के अपनी योजना के बारे में संकेत दिये वागेला ने आभी साफ करते हैं कहा कि 70 और दल की और से उन्हें किसी खार और बड़े पद का बादा नहीं किया गया वागेला से पहले पिछले साल दिसंबर महिने में विशाव अदर सीट से आप विधायक भुपेंद्र भयानी और विजापूर सीट से कांगरेस विधायक सीजे चावडा ने भी स्तीफा दे दिया था अपरेल में लोग सभा होने की पूरी संभावना है पूर्ब में भाजपा से जुड़े रहे वागेला ने 2022 के गुजराद विधानसवा चुनाओ में टिकट नहीं मिलने के बाद बगावत का विगुल बजाते हुए निर्दली उम्मीदवार के रूप में चुनाओ लड़ा था उन्होंने भाजपा के अस्विन पटेल को 14,000 से अधीक वोटों से हरा कर एक बड़ी जीत हासिल की थी वागेला और दो अपने अन्य उम्मीदवारों धवल सिंग जाला और माउजी भाई देशाई को पार्टी उम्मीदवारों के खिलाफ निर्दली चुनाओ लड़ने के लिए भाजपा से निलंबित कर दिया गया था हाला कि चुनाओ के बाद तीनों ने प्रधानमंत्री मोदी के जन समर्तक कारियों के चलते भाजपा सरकार को अपना समर्तन देने की घोशना की थी गौर तलब है कि 2022 के गुजरात विजानसवा चुनाओं में भाजपा ने 122 में से 156 सीटे हासिल कर बड़ी जीत दर्ज की थी इस बार भाजपा ने राज की सभी 26 लोग सभा सीटों पर भगवा लहराने का एलान किया है